तो आज हम अन्बोक्सिंग करने वाले है कैशो का विंटेज वॉच्छ तो यह जो कैशो के विंटेज वॉच्छ है वो मैंने एमेजों से पर्चेस किया है तो मैं आपको इसका रिजन बता रहा हूँ मैंने में तरह पी देखा था उसका प्राइस उस पर भी बहुत जादा थ चेक किया तो उसके वह बहुत जादा प्राइस था कैशो के एसके अगर इसका प्राइस चेक करोगे तो वहाँ पर भी उसका प्राइस आप ज्यादा ही मिलेगा यह कैशो को विंटेज वोच है ना तो मैंने пригआ का पे उसका रेट कम है तो मैंने एमेजान पर देखा तो Amazon का इसका प्राइस सबसे कम था तो मैंने Amazon से पर्चेस किया यह तो अभी हम इसका उन्बोक्सिंग करते हैं और अंदर देखते हैं वाच कंडिशन कैसे और कैसी नहीं यह जो वाच है बहुत पॉपूलर है यह जो वाच है बहुत मार्केट में आजकर चल रहे है अगर में जो वीडियो दिखाऊंगा तो आप चेक कर लो कि वही वाच है नहीं तो इसको अभी उपन करते हैं और उपन करने के बाद हमें यहां पे बिल मिल रहा है और अंदर इसके कुछ भी नहीं है तो उपन करने के बाद हमें यह बिल और यह कैशियो का विंटेज सीरीज का बॉक्स मिल रहा है तो अभी हम इसको बॉक्स को उपन करते हैं देखते हैं अंदर बॉक्स की कंडिशन क तो बिल को हम साइड में रखते हैं पहला और यहां पर मॉडल नंबर भी दिखा है आप लेरली देख सकते हो मॉडल नंबर ए वन फाइट डबलू ए वन क्यू तो यह इसका मॉडल नंबर है और इसका जो पैकेंजिंग है वो 2021 का है और इसकी जो रियल प्राइज आप देख स सब्सक्राइब करने के बाद हमें कुछ इस तरह दिखते है वाच तो हम पहला वाच निकालते हैं और यहां पर कुछ ग्यान की बाते लिखते अंदर कहके हैं और अब यह बॉक्स पुरा खाली हाप देख सकते हो इसमें अभी कुछ भी नहीं है तो अभी इसको साइड में रखते हैं और शक्रिकर निकाल रहा हूँ आपको इदम क्लियरली दिखना दिखना चाहिए इसकी वाज़े से उसका लूप कैसे आता है श्रिकर निकालने के बाद वाँ क्या फिलिंग है तो यह हमार शाइनिंग देखो कितने अच्छी शाइनिंग है यहाँ और यहाँ पर आपको कैश्यो का ब्रैंड मिल रहा है दिखे और यहाँ पर भी आपको कैश्यो का ब्रैंडिंग मिल जाता है तो ओपन करने के बाद हमें वाच कुछ इस तरह दिखता है और पीछे सेट से आप अग और Water Resistant और Made in China तो आप इसको केशें час कर सकते हो कि आई अपने आपाँного Fascism का Original Vintage Watch है कि नहीं तो आपको मैं यूँ भी बता हूँए केसे चेक कर सकते हो आपको जो वाँच है और है योआका फेक है और इसका बेट्ट भी एकदम सही है यहां से थोड़ा सा broad है पर यहां से एदम कम-कम होज़ता है यहां से तो इसकी जो display quality है वो भी price की इसाब से अगर देखा जाए तो एदम सही है तो आपको मैं इसके कुछ features बता रहा हूँ तो आपको यह watch को कैसी use करना है तो अगर आप यह left side का जो फर्स बटन है ना उपर वाला तो अगर आप वो click करके तो आपको light का option मिलेगा अभी हम इसको click कर रहे है तो यहां पे हलका सा green color का light आप देख सकते हो अगर इसको छोड़ जा तो चुझा जबता है अभी आपको एक clearly नहीं दिखेगा अभी थोड़ा अंदर है करते हैं और अंदर में दिखते हैं इसका display quality कैसा है और कैसा नहीं तो अभी मैं इसका light on करता हूँ और देखते हैं इसकी display quality कैसी है तो आपको कुछ इस तरह दिखेगा इसलिए display देखो यहाँ पे आपको clearly दिख रहा है संडे पीम इसकी जो light की जो quality है इतनी अच्छी नहीं है बड़ अगर इसके price की सब्स देखता है तो इसमें बहुत अरे अच्छे अच्छे features है अगर आप जो left side का second button है तो आप अगर आप click करोगे न तो यहाँ पर आपको alarm stop watch और आपका timing set तो आप यहाँ से timing set कर सकते हो और यह अपना normal time तो यहाँ पर आपको तिन option मिलता है आपको भी फिर से दिखा रहा हूँ one click alarm second click stop watch third click time set और four click normal time यह जो third button है तो इसको आपको कैसी use करना है अगर आप उसको click करोगे न तो यह हो गया 24 hours का time set तो यह गया 24 hours अगर बहुत जो नैसे रहते उनको 24 hours पसंद रहता है यहाँ पर देशकते हो 24 hours और यहाँ पर 24 hours का आपको timing मिल जाएगा तो फिर से एक single click करना है अभी आपको चेक कैसे करना है कि आपका जो watch है आपने जो amazon से watch मांगा है किसी भी sites आप purchase कर रहे है watch त आप इसे चेक कर सकते हो तो आपको यहाँ से simple देखना है यहाँ पर आपको सीधा cash-o की bending मिल जाएगी और उसके बाद आपको यहाँ ड़ी आर दिख जाएगा वह होने के बाद आपको उसके watch के back side पर जाना है बैक side पर जाने के बाद आपको यहाँ पर clearly लिखा होगा यह cash-o और उसके बाद उसका model नमबर रहेगा आपको मैं भी दिखाता हूँ यह देखो दिखा आपको s515n और यहाँ पर भी वही same number रहेगा s515n यह हो गया second उसके बाद आपको यहाँ पर भी cash-o की bending मिल जाएगी तो मतलब यहाँ पर आपको सब जगा cash-o की bending मिल जाती है और उसके बाद आपको यह भी बहुत सारे watch म यहाँ डूब्लिकेट तो आप आपको क्या करना है सिंपल ही आपको watch पकड़ना है इसा नॉर्मली एदमली क्लेर ली तो उसके बाद आपके लिए जो थर्ड बटन का option है जो राइट साड का है अपको यहाँ पर तीन बटन मिलते है एक दो तीन और यहाँ पर कुछ बटन नहीं है तो आपके बाद यह जो थर्ड बटन है ना आपको इसको यूज करने है और आप चेक कर सकते होगे आपना cashow का जो watch है आपना original है कैनी आपको सिफ क्या करना है इसको यह जो थर्ड बटन है ना इसको आपको long press करना है यह दोखो यहाँ पर clearly लिखा आता है cashow करके अगर इसको long press करोगे तो यहाँ पर clearly लिखा है कि cashow करके तो इससे पता चलता है कि अपना watch अपना original है का नहीं अगर आप सो छोड़ जोगे तो अपना normal time पर आ जाएगा तो यह अपने तरीके है जिससे आप पता लगा सकते हो कि अपना जो watch है original है का नहीं तो हो गया watch का अभी मैं आपको warranty card पर लेके जा रहा हूँ इसका warranty कितना है और कितना नहीं अगर आप इसको online registration करते हो तो आपको six month एश्टा warranty मिलते हैं watch के साथ कहके मिले है हमें मिला है guarantee certificate warranty card और यह cashow का six month का extended warranty और उसके बाद यह cashow का tag तो इस watch की जो real price है वह आप देख सकते हो 1695 और मुझे यह Amazon में कितने को मिला मैं अभी आपको उपरा दिखा तो बिल के साथ यह मेरे Amazon का bill 1295 तो मुझे इस price में मुझे यह watch मिले है तो अगर आपको भी यह watch buy करना होगा तो description में आपको link मिल जाएगा तो वहासे आप buy कर सकते हो और मैं क्लासी लुक दे रहा है और इसका जो shining भी है बहुत अच्छा है अगर आप जाता अंदर में हो ना प्रॉपर इसका light नहीं है इदम है light बड़ इसका इतना light है कि आप clearly नहीं देख सकते हो तो अभी मैं आपको यह pen के दिखाता हूँ तो पहनने के बाद watch का कुछ इस तरह तो आज के लिए से वित नहीं मिलते हैं एक शुड़ा में तब तक के लिए पीस आउट ना ते कि स्टापी अम आल वे आख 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 आख